हेलो दोस्तो स्वागत है आपका Honest User Reviews की नहीं वीडियो में तो दोस्तो आज मैं आपके लिए लिख आया हूँ Kia Sonnet का Honest Ownership Review वीडियो आज मैं आया हूँ काड़ गोदाम हल्दवानी और नैनिताल दिस्टिक में पढ़ता है तो अगर मैं बात करूँ सब कॉमपक्ट SUV सेग्मेंट की तो आपके पास इस साइम पे सब कॉमपक्ट SUV गाड़ियों में बहुत सारे ऑप्शन्स हैं अगर मैं बात करूँ आपके पास Nexon है Venue है Kia Sonnet भी है और रैनू की काईगर और निसान की मैगनाइट काफी सारे ऑप्शन है लेकिन अगर बात आती है फीचर रिच कार्स की तो बंदा जो है Kia Sonnet पे जाना पसंद करता है तो दोस्तों ये कार परचेस करी थी Mr. Gaurab जी ने तो Gaurab जी से जानेंगे इस कार से रिलेटेट उनके positive औ जुन, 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 वी गाड़ी को मेरे साल बर नहीं हुआ है और ये अपका 20,000 km चलागी है तो मुझे रनिंग परपेस बहुत ज़ादा था मेरा इस वेसे मैं इसमें प्रिफेर करा है मैंने गाड़िया बहुत देग कि इस वेरिंट डीजर में मिला है ये वेरिंट मुझे उसमें पैट्रोल इंटा उ मिला इसी प्राइस पे ये थी फटी मुझे आपका 12,70,000-aintv सारी चीज़ें और कि एवरेज के मामले में गाड़ी तक कोई तोड़ नहीं है मेरी अब लोकल में मुझे 17 के राउंड एवरेज जाता हूं जाता हूं तो 21-22 तो चला जाती है अच्छा तो सर ये बताइए कि जैसे आप उस टाइम पे जब गाड़ियां आपने 12-13 के आसपा आपको ये अन्रोड पढ़ गई है तो उस टाइम पे अगर मैं बात करूं साथ मेने पहले आपके पास और भी गाड़ियों के ऑप्शन थे क्योंकि टाटा नेक्सवाउन उस टाइम पे मार्केट में ज्यादा डिमांड में थी अपनी बिल्ड क्वालिटी को लेके उसमें ज्यादा चर्चे है उसके और भी आप महिंद्रा एक्सवी त्रीडवल पे भी जा सकते थे तेरा साड़े तेरा लाक में अगर आप डीजल की बात कर रहे हैं उसमें आपको इससे ज्यादा टॉक भी देखने को मिल जाता है तो आप उन गाड़ियों पे क्यों गए तो आप तो इको सब्सक्राइब निखाल से साथ मैंने पहले डिसकंटिनुन्यू होने की गगार पर थी तो उसके बाद भी आप उसको देख रहे थे तो जैसे आपने तेरा लाक रुपे खर्च किये इसमें तो आप अगर एक दो लाक रुपे और एक्स्ट्रा कर्च करते कि आप 13 जा सकते थी तो आप किया सेल्टोस के उपर क्यु ने गए एक सेगमेंट और उपर आपको गाड़ी मिल जाती है उस पर यह ता कि वो मुझे मिल रहे थे बेस मॉदल एं वेसे थोगी मॉडल फें चीलिट तो इसमें मुझे हर एक पीचर्स मिल रहे जो तो मुझे और गाड़े में पुर्फेर नहीं होते हैं उस टाम पर लेक के रौंड में तो जैसे इसी की सेम सिस्टर कंपनी है वेन्यू तो वेन्यू में भी आप उसके टॉफ एरिंट पर जा सकते थे सब्सक्राइब या सकते थे वह भी तेरा साड़े तेरा लाक में पड़ा जाता है अब बात आती है इसके माइलेज की तो सर कितना माइलेज निकाल लेते हैं आप इसके 1.5 डिटर डीजल इंजन से मैं इसमें अभी तक तो मेरे गाड़ी आपका 15-16 अवेज दे रही है लोकल म अच्छा तो आप यह मैनुवल वेरिंट चला रहे हैं और आटोमेटिक अच्छा तो दोस्तों अगर मैं बात करूं इसके इंजन की तो यह आप इसमें इंजन ऑप्शन भी की भरमार है आपके पास वन लीटर टर्बो इंजन का ऑप्शन है बारहों सीसी पैट्रोल इंजन तो हिल में कैसे इसकी परफॉमेंस है अब ही मुझे चलाते हुए तो साथ मेने मुझे तो आज तक अब गारी दोका अच्छा कितना ही जादा हाई टोक ऐसा भी हो मैं जैसे से रानिखित लेके गया हूं तो उस वजह से तो मुझे तो आज तक इसमें कोई ड्रॉबएक ला कि अगर किसी की ररिंग बहुत जादा है जैसे पहले से लोग बोलते थे कि डीजल इंजन मतलिजे मेरे फादर यह मुझे अलाओ नहीं कर दो डीजल के लिए मेरे फादर इंबला डीजल साट घर में खड़ी रही कि तो साट करने पाद में दिक्कत आती है बहुत सारी इसनों बन भी कर दिया बट बन भी कर दिया अच्छी चीज तो सर एक चीज मेरा क्वेशन रहेगा अभी मैं कुछ दिनों पहले एक्स्वी 3-2 का रिव्यू किया था तो उसमें वह वता रहे थे कि उसमें हैड हैड्लेंप का जो थ्रो है वह उतना अच्छा नियर नाइट म एक्सवन में भी देखने को मिलता है तो किया सॉनेट में आप जैसे बीस हेर किलमेटर कर चुके हैं और नाइट में भी आपने अच्छी कासी ड्राइव कियोगी और हिल एरिया में तो कॉर्णरिंग मगेरा का काफी इस्यू रहता है क्योंकि हैड्लेंब का थ्रो ज्यादा मेंटर करता है तो किया सॉनेट आपको कैसा तो करते हैं मैं इन दो गाड़ियों को अलग रखे अगर कमपैरीजन में आए इसका मुझे बेस्टो बेस्ट अगर आप इसको देखें इसमें जो फंक्शन दिये हुए इतने सारे दियां चाहिए इसमें द्याल देशिए निच तो अधर गाड़ियों की भी टैस्ट्राइव ली थी या फिर यही था कि मन में की किया सॉनेट पे ही जाना है वह देखिए मैंने गूगल जाधा कि यूट्यूब में बहुत सारे लोग है जो वीडियो बनाते हैं जैसे आप बना रहें तो वैसी मैंने यूट्यूब में द उसके अंदर इंट्रियर था उसमें सबसे अच्छा यह लगा तो मैं स्लेस में तो बिल्ट क्वालिटी की भी आजकल ज्यादा चर्चा होती है क्योंकि जब आजकल बंदा गाड़ी लेता है ना इंडियन जो अपना मिडल क्लास बंदा है तो वह गाड़ी में आजकल फीच अपने देखा ही होगा सुना भी होगा मारुति की बिल्ट क्वालिटी जो है लगते ही मतलब एकदम जीरो आजाते हैं तो अकॉर्डिन टू मारुती कंपेरिजन अगर किया जाए तो यह लाग गुना बैटर है इस वज़े से तो अच्छा है जब अच्छी क्वालिटी दे अच्छा नहीं है बट फिर भी मैंने इस पर ट्रस किया वड़ास इसने भी मेरे ट्रस नहीं तो अब बताएए कि सर्विस डिलीवरी एक्सपिरेंस कैसा है और कितनी वेटिंग जल रही थी जब आपने परचेस करें तो गाड़ी वहां पर तो नहीं आप आ रही थी बट उ चाहे आपका डिलिवरी बॉइस हो या कुछ भी एक्सपिरेंस हुआ हर चीज में बहुत सपोर्टेट हैं किसी बीचीज में मतलब जाते ही तुरंट गाड़ी सारी चिज़ें मतलब कोई इंसा नहीं का किया प्रिफर करेंगा मैं यह बोलूँगा कि उनको कंपनी से भी और अच्छा तो यह बताइए कि कितनी सर्विस कॉस्ट आपको पढ़ा जाती है जो मैंने स्टार्टिंग जो फर्स्ट इसका सर्विस था वो तो फ्री ऑफ कॉस्ट था मतलब उस टैम पर 500 क्लिम्ट में चैक करता हूं त्या सारी चीज़ें दान उसके बाद मेरी इसकी फंद् जो सर्विसिंग कर दिया था तो यह बताइए कि आपने इसका टॉफ एरेंट लिया हुआ है तो कुछ एक्स्ट्रा एससरी भी आफ्टर मार्केट वगरा लगवाई हुई है जो इसमें आप देख रहे हैं सारी चीज़ें जो हैं बस में मैंने की कटिन से जो बाहर से अब देखें पीशे तो यह जो कंपनी विटेट कर देंस आते हैं इसमें पुलिस वाले कुछ नहीं नहीं पर देखें मैं मानता हूं कि आजकल लोग कहते हैं कि काले शिशे अपने यह गाड़ी ओन होगी तो उसमें निचे करूंगा कुछ आट यहां से निचे आज आज़ अच्छा तो यह बताइए कि अब यह सब बात है तो भी पॉजटिव इसकी आपने पॉजटिव बताती है कुछ तो निगेटिव आपको लगा होगा आपके पहले प्यार में मुझे इसमें यह लगा जिए उसकी बिल्ट कॉलिटी है थोड़ी सी चाहे आप दोर्स में ले है तो उसके लिए गाड़ी पॉफेक्ट है वैसे तो हुंडई और किया जो है इनका फो स्लेंडर इंजन है और अपने रिफाइन इंजन वनाने के लिए कंपनिया फेमस है तो फिर भी आपको इसके इंजन में कितना रिफाइन में लगता है और केविन नॉइस कितनी मिलती अब बैठाओं अब बैठाओं अब बार में जब घर जाके देखो तब लगता दा स्क्रेश लगा है अब भाया देखो जब भी वेन्यू और किया सोनेट की बात आती है तो इनका जो इंटीर है जो रेयर केविन स्पेस है जो पैसेंजर का वहां पर दोड़ा यह इतना अच्छा स्पेस ऑफर नहीं करती है जितना की एक्स यूवी 300 और नेक्स ऑफर करती है इसमें बैठाओं चाहिए हम पीछे बैठाओं जाए तो मुझे प्रॉपर स्पेस मिल रहा है लाग स्पेस काफी अच्छा है हाइट स्पेस सब कुछ तीक है मतलब मेरे हिसा नहीं बरसन होंगे उनकी हाइट के सब सब खाग बनना है और मैटेरियल की बिल्ड क्वालिटी कैसी लगती है आपको जो जितना भी यह दैश बूर्ड और यह स्टेरिंग बिल्ड क्वालिटी मुझे बस का थोड़ा सा यह स्पीकर के यहां पर थोड़ा सा लगता है कि कु करके देखिए आपको अगर कोई शिकायत लगे तब आप कह सकते हैं कि मुझे तो नहीं तो कभी ऑफ रोड़िंग करी है इस से आपने सबसे ज्यादा आपको बूट स्पेस ओफर करती है 392 लीटर का इसमें आपको बूट स्पेस देखने को मिल जाता है जो की इसकी सिस्ट उसमें आपको इसमें किया सोनेट में आपको सबसे ज़्यादा इन तीनों गाडियों में से मिल जाता है यह बताईए कि अभी फिलाल कोई बंदा 2022 में किया सोनेट परचेस करना चाहता है तो आप उसे क्या सजेशन देना चाहेंगे 13-14 लाग का उसका बजट है तो वह क्या किया सोनेट पर जाए या फिर और अपना बजट इंक्रीज करके कुछ और गाड़ियों पर चले जाए जिस तरह किसी यह थोड़ा सा किया भी अपना उसमें थोड़ा से चेंजिस कर रही है अकॉर्डियों मैं यह बहुत बढ़ चुका है चाहिए आप डीजल पर इन देख 12-13 लाइक है तो मेरे हिसाब से उसे किया सोनेट एक बाट राए करनी ज़रूर जी ठीक है गौरब जी वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए अगर आप लोगों मेंसे भी कोई हल्दव